तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप IDFC bank का ऑनलाइन स्टेटमेंट को निकालना चाहते हो तो किस तरीके से आप अपना IDFC bank का ऑनलाइन स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हो, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो IDFC bank का स्टेटमेंट निकालने के लिए चलते हैं दोस्तों मोबाइल स्क्रीन पर और IDFC mobile banking open करके देखते हैं कि किस तरीके से आप IDFC bank का मोबाइल बैंकिंग से आप स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हो, यानी कि स्टेटमेंट को निकाल सकते हो। तो इसके लिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। तो यहाँ पे दोस्तों हम आ गए हैं मोबाइल स्क्रीन पे। तो IDFC स्टेटमेंट को निकालने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे IDFC mobile banking को लॉगिन कर लेंगे। तो स्टेटमेंट निकालने के लिए IDFC mobile banking registration होना चाहिए। अगर आपका मोबाइल बैंकिंग रजिस्ट्रेशन नहीं है तो इस वीडियो का आप देख सकते हो और मोबाइल बैंकिंग के लिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो जैसा कि मेरे यहाँ पे मोबाइल बैंकिंग रजिस्ट्रेशन है, हम यहाँ पे ओपन कर चुके हैं mobile banking. Mobile banking open करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे पे जाना है। यहाँ पे देखने को मिल जाएगा अकाउंट का ऑप्शन, आपको यहाँ पे अकाउंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे अकाउंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर और यहाँ पे अपना बैलेंस शो हो जाएगा। यहाँ पे आप थ्री लाइन दिख रहा होगा, थ्री लाइन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे थ्री लाइन पे क्लिक कर देंगे नीचे पे ऑप्शन आ जाएगा बहुत सारा। उनमें से यहाँ पे देखने को डाउनलोड स्टेटमेंट, तो आपको डाउनलोड स्टेटमेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे डाउनलोड स्टेटमेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे यहाँ पे कुछ ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों कितने दिन का आप स्टेटमेंट निकालना चाहते हो आप यहाँ पे सिलेक्ट करके आप उतने दिन का स्टेटमेंट निकाल सकते हो। जैसे कि current month, last month, last three month, आप जितने दिन का चाहते हो उतने दिन का आप यहाँ पे स्टेटमेंट को निकाल सकते हो। तो जैसे कि मैं लास्ट थ्री मंथ का निकालना चाहता हूँ, हम यहाँ पर लास्ट थ्री मंथ का सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद नीचे पे जाना है। नीचे पे आपको यहाँ पे डाउनलोड स्टेटमेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। देन जैसे डाउनलोड स्टेटमेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे यहाँ पे अलाउ कर देना है। तो यहाँ पे अलाउ कर लेते हैं। देन जैसे यहाँ पे अलाउ कर लेंगे तो कुछ इस तरह से डाउनलोड होकर आ जाएगा अपना स्टेटमेंट। तो यहाँ पे देख सकते हो स्टेटमेंट आ चुका है, पीडीएफ में यहाँ पे अपना स्टेटमेंट आ चुका है लास्ट थ्री मंथ का, राइट। तो इस तरीके से आप यहाँ पे स्टेटमेंट को निकाल सकते हो बहुत आसान तरीके से। तो I hope दोस्तों आप समझ गए होंगे कि अगर आप IDFC bank का स्टेटमेंट को निकालना चाहते हो, स्टेटमेंट को डाउनलोड करना चाहते हो तो किस तरीके से आप मोबाइल बैंकिंग से अपना IDFC bank का स्टेटमेंट को निकाल सकते हो, आप सारा डिटेल्स समझ चुके होंगे। तो वीडियो अगर अच्छे लगे तो लाइक जरूर कर देना और इस वीडियो से फिर भी अगर कुछ भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो पर कुछ नया टॉपिक लेकर, तब तक के लिए बाय।